आज का टॉपिक होने वाला है कि आप अपने किसी भी Redmi, Xiaomi या Poco के डिवाइस के अंदर सॉफ्टवेयर को कैसे फ्लैश कर सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं आपको यही कहूँगा जब भी मैं कोई वीडियो देता हूँ उसमें कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी ऐड करता हूँ ताकि आपका कोई भी डाउट्स ना रहे, सारे कुछ क्लियर होए। तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना, तभी डिसीजन लेना कि आपको ये करना है या नहीं करना। अदरवाइज बस प्रोसेस देखोगे, समझोगे और भाग जाओगे और प्रोसेस फॉलो करके फिर रोते फिरोगे भाई मुझे तो ये प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए थी, ये प्रॉब्लम क्यों आया, इसलिए पूरा देखा करो। तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे क्या कुछ है जो करना है ताकि आपके डिवाइस का है जो रीजन वगैरह चेंज हो या सॉफ्टवेयर फ्लैश कर पाओ। कई सारी चीज़ें कर सकते हो बस एक ही मेथड से, बस आपको फाइलें चेंज करनी ही रहती है और कुछ नहीं करना रहता। तो आते हैं पीसी स्क्रीन पे और देखते हैं कि आप अपने किसी भी फ़ोन के अंदर Fastboot ROM को कैसे फ्लैश कर सकते हो ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए और बाकी अपने मर्जी के हिसाब से जो भी चेंज करना है वो इस प्रोसेस के दौरान आप चेंज कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब, ताकि ऐसी चीज़ आपको मिलती रहे।
तो हम यहाँ पे आ चुके हैं अपने पीसी स्क्रीन पे, ठीक है। अब मैं जिस डिवाइस में सॉफ्टवेयर फ्लैश करने वाला हूँ वो है मेरे पास पोको का एफ सेवन डिवाइस। आपके पास कोई सा भी डिवाइस है, पोको, Xiaomi या Redmi, प्रोसेस बिल्कुल ही सेम होने वाला है, कुछ भी डिफरेंट नहीं होगा। बस आपको जो फाइल अपने डिवाइस के हिसाब से पिक करना होगा, इसके अलावा कुछ चेंज नहीं करना है। सब कुछ मैं यहाँ पे क्लियर करता चलूँगा, इसलिए अच्छे से देखना, सुनना, समझना। सबसे पहले फ्लैशिंग गाइड समझ लेते हैं, उसके बाद बाकी अदर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वगैरह हम देखेंगे, ठीक है। तो जो भी डिवाइस है उसका सपोर्टेड सॉफ्टवेयर आपको Download कर लेना है। करना कैसे वो मैं आगे बताऊंगा, बट मैं अभी आपको दिखाता हूँ क्या करना है। तो मेरे पास पोको का ये है एफ सेवन, मैंने उसका सॉफ्टवेयर Download कर रखा है, जैसे कि आप देख सकते हो ये है हमारा। और इसके अगर मैं प्रॉपर्टी शो करूँ तो यहाँ पे आपको दिखाई देता है टी जी जेड। तो जब भी आप Fastboot मेथड यूज करते हो तो आपको टी जी जेड की फाइल की जरूरत पड़ती है, ना कि जिप फाइल की। जिप फाइल हमारा काम आता है हमारे फ़ोन के अंदर जो ओ टी ए अपडेटर रहता है ना, उसकी हेल्प से आप जो अपना मैनुअल अपडेट वगैरह कर सकते हो, रीनेम मेथड कर सकते हो, या फिर अपने फ़ोन के अंदर रिकवरी वगैरह डालते हो तो उससे फ्लैश कर सकते हो। तो सिर्फ और सिर्फ जिप फाइल इसी काम में आता है, जबकि टी जी जेड फाइल है हमारा फुल्ली स्टॉक रोम इंस्टॉल करने के काम में आता है, जो कि आप फ़ोन से भी फ्लैश कर सकते हो। मैंने वीडियो दे रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर विदाउट पीसी फ्लैशिंग गाइड के प्लेलिस्ट में आप देख सकते हो। तो समझ में आ गया टी जी जेड का क्या यूज है और जिप का, ठीक है। तो ये चीज़ है जिसे आपको सिंपल अनजिप करना है, जिस पर आप डबल क्लिक करके या ओपन करके विनरार के थ्रू अनजिप कर सकते हो, जो कि मैंने यहाँ पे अनजिप कर रखा है सी ड्राइव में। अगर आप इन मामलों में न्यू हो तो मैं रिकमेंडेड करूंगा कि आप सी ड्राइव में ही अनजिप करो, कहीं और नहीं। जैसे कि आप देखो नोट टेन प्रो का मैंने कर रखा है, पोको के एफ सिक्स का कर रखा है, ये एफ सेवन है, ये हमारा एफ फाइव है, ये हमारा एफ फोर है और ये हमारा एफ थ्री या मी लिनक्स कह लो। तो सभी का मैंने सी ड्राइव में ही डाल रखा है, लेकिन आप एक्सपर्ट हो इन मामलों में तो आपको वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आप कहीं पर भी अनजिप करके कर सकते हो। लेकिन न्यू हो, चाहते हो कोई गड़बड़ वगैरह ना हो, तो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा सी ड्राइव में। तो जैसे कि मेरे पास ये डिवाइस है, मैंने इसका रोम यहाँ पे अनजिप कर रखा है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, है ना।
मैं आपको अनजिप करके भी दिखा देता हूँ कि कैसे अनजिप होता है। तो फिलहाल इसे मैं ओपन कर लेता हूँ और ओपन होने में थोड़ा सा ये टाइम लेगा, तो कंफ्यूज मत होना क्योंकि ये अलग फॉर्मेट में है, तो आपका विनरार थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम ले लेता है। और एक चीज़ का और ध्यान रखना कि जब भी आप ये प्रोसेस फॉलो करो, आपके फ़ोन की बैटरी जो चार्ज होनी चाहिए कम से कम तो 50 प्लस होनी चाहिए। लो बैटरी पे कभी भी मत ये चीज़ें करना, अगर आप न्यू हो तो, एक्सपर्ट हो तो ये सारी चीज़ें आपको जानने और फॉलो करने की जरूरत नहीं है। साथ साथ अपने डेटा का बैकअप ले लेना क्योंकि इस प्रोसेस में सब कुछ आपका यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। और अभी मैं आपको दिखा दूँ कि मेरे फ़ोन के अंदर जो सॉफ्टवेयर डाला हुआ है two point zero point two zero two और ये हमारा एक यूरोप का वर्जन है ऑफिशियल, जो कि आपको बीच में ई यू दिखाई दे रहा होगा। बट मैं यहाँ पे डिफरेंट सॉफ्टवेयर पे चाहूँ तो फ्लैश कर सकता हूँ, डिफरेंट रीजन का भी डाल सकता हूँ, जिसकी वजह से मेरे फ़ोन के अंदर यहाँ पे अभी गूगल डायलर है वो आगे चल के डिफरेंट आ जाएगा जैसा मैं डालूंगा उसके हिसाब से। तो यहाँ पे बस आपको अपना सपोर्टेड सॉफ्टवेयर लेना है, चाहे वो किसी भी रीजन का अपने मर्जी के हिसाब से पिक कर सकते हो और फ्लैश कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ये करूँगा। अब देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ऑन हो गया, मैं इसे सिलेक्ट करूँगा और एक्सट्रैक्ट कर दूंगा हमारे सी ड्राइव के अंदर। तो I hope कि आपको समझ में आ गया कि कैसे इसे एक्सट्रैक्ट यानी अनजिप करना है। अब यहाँ पे आपके पास जो भी फोन है जिसमें आप ये काम करोगे उसका है जो सब कुछ बैकअप वगैरह कर लेने के बाद, बाकी चीज़ें कर लेने के बाद आपको यहाँ पे सिंपल पावर ऑफ कर लेना है, जो कि मैं यहाँ पे कर ले रहा हूँ। आपके फ़ोन के स्विच ऑफ हो जाने के बाद power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा और जैसे लाइट अप होता है आपको पावर बटन को लिफ्ट करना है, वॉल्यूम को प्रेस रखना है। उसके बाद आपका Fastboot लोगो अपेयर हो जाएगा। अगर आपका काफ़ी पुराना डिवाइस है तो उसमें Fastboot लोगो डिफरेंट दिखाई देगा, जो कि MIUI पर रन कर रहा होगा। अदरवाइज HyperOS में सभी में ऐसी टाइप का लोगो आपको देखने को मिलता है। अब यहाँ पे आपको अपना वर्किंग डेटा केवल कनेक्ट कर लेना है। और हाँ, इस पूरे प्रोसेस में आपका फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक होना कंपलसरी है। अगर अनलॉक नहीं है तो पहले अनलॉक कर लेना है, क्योंकि विदाउट अनलॉकिंग के आप अपने फ़ोन के अंदर किसी भी टाइप का सॉफ्टवेयर फ्लैश नहीं कर सकते खुद से। फिर आपको एडीएल मेथड वगैरह फॉलो करना पड़ता है और वो सारी चीज़ें पेड होती है। अब मैंने यहाँ पे कर लिया है। अब आपको एक टूल की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम होता है मी फ्लैश टूल, जिसका लिंक मैं आपको दे दूंगा जो मैं यूज करता हूँ। ऐसे आप चाहो तो लेटेस्ट वाला भी यूज कर सकते हो और बिना मी फ्लैश टूल के भी आप फ्लैश कर सकते हो, बस बैट फाइल रन करके। बट उन सब चीज़ों को इग्नोर मारते हैं, हम मेन और सिंपल वे में जाते हैं, जैसे कि आप न्यू और फर्स्ट टाइम सीख रहे हो उस वे में हम लेके चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको हमेशा क्लीन ऑल का ही ऑप्शन सिलेक्ट करना है। आपको गलती से भी यहाँ पे सेव यूजर डेटा और यहाँ पे clean all and lock use नहीं करना है, क्योंकि इन ऑप्शन का अगर आप यूज करते हो जैसे आपका बूट लोडर लॉक हो जाएगा और फिर जितना ताम झाम करके आपने अनलॉक किया है ना वो ताम झाम आपको फिर करना पड़ेगा, इसलिए इसका ऑप्शन यूज नहीं करना है। आपको हमेशा क्लीन ऑल का ही यूज करना है। अब यहाँ पे जो हमारा फाइल था वो अनजिप हो चुका है सक्सेसफुली। इसे मैं कट करूंगा, अपने सी ड्राइव में जाऊंगा, अपने फाइल को ब्राउज करूंगा जो कि मेरे फ़ोन का सपोर्टेड है। यहाँ पे देखो एक ई ई ए दिखाई दे रहा है, एक I N दिखाई दे रहा है। अब ये क्या है मैं आगे बता दूंगा जब फाइल Download करने के बारे में मैं आपको बताने जाऊंगा तब। तो अभी फिलहाल इसे इग्नोर करते हैं। बस सिंपल मैंने कहा क्या किया, इसे ओपन किया, इसके बार पे गया, इसे क्या करूंगा मैं यहाँ पे कॉपी कर लूंगा। अब जो मेरा मी फ्लैश टूल है इसे मैं ओपन करूंगा, यहाँ पे जो ऑप्शन है इसे मैं सेलेक्ट ऑल कर लूंगा जो कि हो चुका। अब मैं डायरेक्ट पेस्ट कर दूंगा। अब देख सकते हो यहाँ पे आ चुका सी ड्राइव वगैरह, और इनके बीच में कहीं पे भी गैप नहीं होना चाहिए। अगर आप किसी और फोल्डर में यूज करो और गैप आ रहा है तो फ्लैशिंग में दिक्कत आएगा। अब मैंने यहाँ पे क्या किया है, क्लीन ऑल कर लिया है। एक बार रिफ्रेश पे मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे रिफ्रेश पे है, डिवाइस सेलेक्ट हो गया। और इस प्रोसेस के दौरान आप अपने पीसी में सिर्फ और सिर्फ एक ही डिवाइस को कनेक्ट रखना। अगर एक्स्ट्रा डिवाइस कनेक्टेड रहेगा तो यहाँ पे कई सारे डिवाइस शो करेंगे और फ्लैशिंग में दिक्कत आएगा, तो इसलिए वो सारी प्रॉब्लम ना हो, इसलिए ये चीज़ कर लेना। और हाँ, एक और चीज़ कि यहाँ पे आपको ड्राइवर का ऑप्शन दिखाई देगा, अगर कई सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं तो इस पर क्लिक करके आप ड्राइवर को इंस्टॉल कर लेना। अगर आपका फ़ोन डिटेक्ट नहीं हो रहा है पीसी में तो ये ड्राइवर इंस्टॉल कर लेना। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है इसलिए मैं यहाँ पे नहीं करने वाला। देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे ड्राइवर है क्वालकॉम वगैरह के, गूगल के, माइक्रोसॉफ्ट के और एनवीडिया वगैरह के। तो ये जरूरी रहता है, अगर आपका डिटेक्ट नहीं होता तो इसके बाद हो जाएगा। अब मेरा सब कुछ हो चुका है, क्लीन ऑल है। अब मैं यहाँ पे फ्लैश पे क्लिक कर दूंगा। अब ये प्रोसेस स्टार्ट हो गया। अब ये जो जब तक डन नहीं हो जाता कंप्लीट, हमारा फ़ोन नॉर्मल ऑन नहीं होता, जब तक आपको वेट करना है। और ये थोड़ा बहुत टाइम ले सकता है, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट वगैरह भी है। हर डिवाइस का अलग अलग टाइमिंग होता है फ्लैशिंग का, तो बस आपको सिंपल वेट करना है जब तक ये कंप्लीट ना हो। तो इसे हम होने देते हैं और अब आते हैं आगे प्रोसेस पे कि भाई फाइल कहाँ से मिलेगी, कैसे Download करना है, तो वो देख लेते हैं। एक साइट का लिंक मैं आपको दे दूंगा या गूगल कर सकते हो, जो कि हमारा यहाँ पे है एक्स एम फर्मवेयर अपडेटर। यहाँ पे आपको Xiaomi, Redmi, Poco के सभी डिवाइस के सॉफ्टवेयर देखने को मिल जाते हैं, लेटेस्ट, पुराने, अपडेटर वाले, Fastboot वाले, सब कुछ। जैसे कि मैंने यहाँ पे सर्च करके निकाल रखा है पोको एफ सिक्स का एग्जाम्पल के रूप में। और यहाँ पे आपको सिर्फ नाम नहीं देखने को मिलता डिवाइस का, उसका कोड नेम भी मिलता है। जैसे कि ये रहा हमारा कोड नेम, तो हमारा जो पोको एफ सिक्स है उसका कोड नेम आपको देखने को मिलता है ये वाला। और ये सेम डिवाइस चाइना में Redmi Turbo 3 के नाम से गया हुआ है, इसलिए यहाँ पे आपको ये नाम भी देखने को मिलता है। यानी एक डिवाइस अलग अलग कंट्री में अलग अलग नाम से जा रहे हैं तो यहाँ पे उसका नाम आपको देखने को मिलेगा। लेकिन मेन बात यह है कि उनके कोड सिमिलर ही रहेंगे। और जब डिवाइस के सॉफ्टवेयर का या हार्डवेयर का कोड सिमिलर रहता है तब आप किसी भी रीजन का सॉफ्टवेयर फ्लैश कर सकते हो, बस आपका कोड ये मैच करना है। ये कोड अगर डिफरेंट होता है तो भाई आपको दिक्कत आएगी, वो चीज़ आपको नहीं करनी है। डिवाइस नेम चेंज हो जाए कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपका कोड यहाँ पे चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको ग्लोबल लिखा हुआ मिलता है, यहाँ पे इंडोनेशिया है, इंडिया है, रसिया है, ताइवान है, चाइना है। तो यहाँ पे ग्लोबल में एफ सिक्स है, इंडिया में भी है एफ सिक्स है, रसिया वगैरह ताइवान में भी एफ सिक्स है, सिर्फ चाइना में इसका नाम चेंज है। तो ये मतलब नहीं है कि भाई ये डिवाइस अलग अलग है, ये सारे डिवाइस सिमिलर ही है, बस अलग अलग कंट्री का गया हुआ है, जिसकी वजह से इन कंट्री का जो नाम है ना वो आपको इसे कोड नेम में देखने को मिलेगा। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। ग्लोबल का अगर मैं फाइल Download करने जाता हूँ तो वहाँ पर आपको दिखाई देता है एम आई। देख सकते हो यहाँ पे आपको कोड के बीच में एम आई देखने को मिल रहा है और यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा एम आई। अगर मैं Download करूँगा तो इसके Fastboot इमेज के अंदर भी आपको एम आई लिखा हुआ मिल जाएगा। तो ये है हमारा ग्लोबल कोड नेम और यहाँ पे ग्लोबल भी लिखा हुआ है। सेम उसी तरीके से मैं अगर किसी और कंट्री का Download करूँ, जस्ट लाइक यहाँ पे ताइवान का अगर मैं करता हूँ तो ताइवान वाले पे अगर मैं क्लिक कर दूं तो यहाँ पे आप देख सकते हो बीच में टी डब्ल्यू को देखने को मिल रहा है, यहाँ पे भी टी डब्ल्यू है और यहाँ पे भी आपको टी डब्ल्यू देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से आप कोड नेम डिटेक्ट कर सकते हो, पता कर सकते हो डाउनलोडिंग के टाइम पे भी, और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। और ये क्रॉस चेक हमेशा कर लेना कि जो भी आप सॉफ्टवेयर Download करो आपके डिवाइस के कोड नेम को मैच कर रहा है या नहीं। जैसे कि हमारे डिवाइस का कोड नेम ये रहा, ठीक है, तो ये मैच कर रहा है। उसके बाद आप अपना रीजन देख लेना कि किस रीजन का आप डालना चाहते हो, ताइवान है, ग्लोबल है, इंडिया है, रसिया या चाइना वगैरह है।
उस तरीके से। और अगर Fastboot कर रहे हो तो आपको ये जिप नहीं Download करना है, आपको करना है टी जी जेड। और इसके इतने सारे मिरर हैं जिनमें भी आपको अच्छा स्पीड मिले उसे क्लिक करके Download कर लेना। इस तरीके से आप ईजी Download कर पाओगे। चलो मैं एक सर्च करके भी आपको दिखा देता हूँ डिफरेंट डिवाइस का। फॉर एग्जाम्पल हम सर्च करते हैं मी इलेवन एक्स का। मैंने गूगल पे सर्च कर दिया Poco F three M I U I download, क्योंकि पोको एफ थ्री जो है वो मी यू आई पे ही आया है, उसका ऑफिशियल हाइपर नहीं आया, उसके अपडेट बंद हो चुके हैं, इसकी वजह से उसका हाइपर नहीं है। तो यहाँ पे देखो ये साइट आ गया, ऐसे कई सारे हैं बट मेन साइट यहाँ पे सब कुछ मिल जाता है। अगर मैं इसे ओपन करता हूँ तो आप देखो इस डिवाइस का जो कोड नेम है ये रहा हमारे पास, लेकिन ये अलग अलग कंट्री में अलग अलग नाम से गया है। देखो यहाँ पे तीन डिवाइस के नेम आपको देखने को मिल रहे हैं, तो ये डिवाइस अलग नहीं है, ये सेम है क्योंकि यहाँ पे इसका कोड नेम सेम है। अब ये गलती नहीं करना है कि आपका डिवाइस मी इलेवन एक्स है या पोको एफ थ्री है या रेडमी के फोर्टी और उसके अंदर आप डिफरेंट डाल दो, पोको एफ सिक्स का रोम डाल दो, एफ सेवन का डाल दो या एफ थ्री का के अलावा किसी और का डाल दो, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा मामला, आपका फ़ोन ख़राब हो जाएगा या सॉफ्टवेयर फ्लैश नहीं होगा। आपका ये कोड नेम मैच होना चाहिए, डिवाइस नेम डिफरेंट रहेगा तो भी काम बनेगा, दिक्कत नहीं आएगी। तो अब यहाँ पे देखो ये रहा हमारा ई ए लगा हुआ है, ताइवान है, इंडिया है, चाइना है, तुर्की है, इंडोनेशिया, इस तरीके से लगा हुआ है। अब सेम आपको Fastboot Flash करना है जिस भी रीजन का, आपका इंडिया का डिवाइस है तो आप इंडिया का भी डाल सकते हो, डिफरेंट रीजन का भी डाल सकते हो। जैसे कि मेरे डिवाइस में गूगल का डायलर है क्योंकि मैंने यूरोप का रोम डाल रखा है। अगर मैं यहाँ पे इंडिया का रोम फ्लैश करता हूँ, जैसे कि मेरा इंडिया का फ्लैश हो रहा है, तो इंडिया में जो डायलर होगा वो देखने को मिलेगा। और स्पेशली यहाँ पे आपको इंडोनेशिया के अंदर आप सॉफ्टवेयर डालते हो तो आपको मी वाई डायलर देखने को मिलता है, क्योंकि बहुत सारे लोग इंडोनेशिया का रोम इसीलिए यूज करते हैं क्योंकि बिल्कुल ही सिमिलर हमारे इंडियन रोम जैसा होता है, बस वहाँ पे एडवांटेज मिल जाता है मी यू आई का डायलर। क्योंकि समटाइम कुछ डिवाइसेज में आपको ये चीज़ देखने को मिली थी कि गूगल का डायलर आ रहा था लेकिन इंडोनेशिया का डालने के बाद वो चेंज होता था। और यहाँ पे देखो ये समझाते समझाते हमारा फ्लैशिंग कंप्लीट हो गया, पोको का लोगो भी आ चुका है। और अगर मैं टूल के ऊपर जाता हूँ तो यहाँ पे आप देखो कि 279 सेकंड के अंदर ये कंप्लीट हो गया और यहाँ पे सक्सेस भी आ गया। मे भी आप कोई लेटेस्ट टूल यूज कर रहे हो तो वहाँ पे ये एरर देखने को मिल सकता है, लेकिन ध्यान देना है कि आपका फ़ोन ऑन हो रहा है या नहीं। ऑन हो रहा है तो सही है, नो मैटर। इसलिए मैं जो टूल यूज कर रहा हूँ वही आप यूज कर लोगे तो बेटर रहेगा, एरर वगैरह नहीं मिलेगा। अब इस टूल की ज़रूरत नहीं, हम इसे डिस्कनेक्ट कर देते हैं और यहाँ पे मैं केबल को निकाल देता हूँ, फ़ोन को ऑन होने देते हैं। उसके बाद मैं आपको सेटअप करके यहाँ पे दिखा दूंगा। अब आते हैं बाकी मेन डाउनलोडिंग वाले प्रोसेस के ऊपर समझ लेते हैं। तो अगर आप इंडोनेशिया का रोम डालते हैं और इंडिया में गूगल डायलर है तो आपको मी यू आई का डायलर मिल जाएगा। और एक और ताइवान का जो रोम है इसमें भी आपको जो सिमिलरिटी देखने को मिलती है इंडिया के रोम के जैसा और इंडोनेशिया के रोम के जैसा, यानी ये तीनों रोम काफ़ी हद तक सिमिलर देखने को मिलते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस वाइज ताइवान और इंडोनेशिया का रोम थोड़ा बेटर निकल के आते हैं हमारे इंडिया रोम के कंपेरिजन में। लेकिन वहीं पे अगर आपका इंडिया में मी यू आई का डायलर नहीं है, गूगल वगैरह का डायलर दिया गया है, तो आप इंडोनेशिया का डालोगे तो मी यू आई मिल जाएगा, ताइवान का डालोगे तो मी यू आई मिल जाएगा। तो इसलिए बहुत सारे लोग इन दोनों रोम को ज़्यादा प्रीफर करते हैं। अदरवाइज आप किसी और रीजन का भी डाल सकते हो, चाइना वाला भी डाल सकते हो, लेकिन चाइना वाले के अंदर आपको प्ले सर्विस नहीं देखने को मिलता है, गूगल प्ले स्टोर वगैरह।
जो कि आपको अलग से डालना पड़ता है और उसकी वजह से सम टाइम आपको नोटिफिकेशन डिले या फिर कोई अदर इशूज वगैरह देखने को मिलता है। इसलिए चाइना का रोम सुपर डुपर होता है, स्मूथनेस परफॉर्मेंस वगैरह, लेकिन नोटिफिकेशन डिले वगैरह और बाकी अदर चीज़ों की वजह से ये बहुत सारे लोग यूज नहीं करना चाहते हैं। तो आप चाहो तो ट्राई वगैरह कर सकते हो। तो I hope कि आपको समझ में आ गया है कि कैसे क्या करना होता है, कैसे फाइलें Download करनी है, और यहाँ से Download करने के बाद मैंने अनजिप और Flash करना बता ही दिया है। तो I hope कि अब आपको Download करने से रिलेटेड दिक्कत नहीं आएगा। हमेशा ये कोड नेम वगैरह आप अपना ध्यान रखना। अब रही बात कि भाई ये कोड नेम हम पता कैसे करेंगे हमारे डिवाइस का क्या है, तो वो भी मैं आगे बता देता हूँ। बस सेटअप कर लेते हैं एक बार और मैं आपको दिखा दूंगा। तो यहाँ पे भाई सेटअप कंप्लीट कर लिया है। मैं आपको यहाँ पे दिखाया था कि मेरे फ़ोन का बूट अनलॉक है या नहीं, और आप देख पा रहे हैं कि सिमिलर चीज़ देखने को मिली है, बट यहाँ पे जो डायलर है मेरा गूगल का था, अब ये हमारा मी का आ चुका है। अगर मैं इसके अबाउट के अंदर लेके जाऊँ तो यहाँ पे वर्जन आ चुका है मेरा 2.0.101 का। और यहाँ पे हाँ एक और चीज़ लोगों के डाउट आते हैं कि क्या अगर हम इस तरीके से बूट अनलॉक करते हैं और किसी डिफरेंट रीजन पर जाते हैं तो वहाँ पर ओ टी अपडेट वगैरह आएंगे या नहीं। अगर ओ टी अपडेट आते रहते हैं बाकी डिवाइस के लिए तो हाँ आपको ओ टी अपडेट मिलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। बस आपको है जो यहाँ पे Fastboot ROM से जाना है, किसी भी रोम के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि अब यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है जो कि कोड नेम के अंदर बीच में I N आ चुका है, यानी इसके पहले मेरा यूरोप का रोम था, मैं अब मैं यहाँ पे इंडियन रोम पे जो स्विच कर चुका हूँ। तो इस तरीके से आप किसी भी रीजन पे जा सकते हो, अपने डिफॉल्ट वाले पे भी जा सकते हो या फिर डिफरेंट पे भी जा सकते हो, और या फिर आप सॉफ्टवेयर को अपग्रेड कर सकते हो लेटेस्ट वाले पे अगर आप ओल्डर पे हो तो, अगर अवेलेबल है लेटेस्ट वाला तो, या फिर आप डाउनग्रेड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने नया अपडेट किया अपने फ़ोन के अंदर, उसमें कई सारे बग आ रहे हैं और बैटरी ड्रॉप हो रहा है, हीटिंग हो रहा है, लैग हो रहा है, तो वैसे में आप ये सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए बस आप अपना ओल्डर OS Download कर लो, जैसा कि मैंने आपको Download करने के बारे में बताया है, और उसे Flash कर लो, आपका काम बन जाएगा। बस मैं रिकमेंडेड यही करूँगा कि बूट लोडर नहीं लॉक करो तो बेटर रहेगा। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाया तो मेरा बूट लोडर लॉक है या अनलॉक है, तो मैंने यहाँ पे डेवलपर सेटिंग ऑन कर लिया। बैक की ओर आ जाता हूँ, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में लेके जाता हूँ आपको। यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे ये रहा हमारा डेवलपर सेटिंग और ये हमारा बूट लोडर अनलॉक है। अब रही बात ये कैसे करना है, तो इससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो दे रखा है, आप चाहो तो जाके चेक कर लेना, जिससे आपको यहाँ पे पता चल जाएगा अनलॉकिंग वगैरह प्रोसेस और आप अनलॉक कर पाओगे। और यहाँ पे मेरे फ़ोन का डेटा वगैरह भी सब कुछ डिलीट हो चुका है। तो I hope कि मैंने सारे डाउट्स वगैरह आपको जो क्लियर कर दिए हैं। और एक और चीज़ कि क्या इस प्रोसेस से हमारे फ़ोन की वारंटी वॉइड होती है नहीं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन हाँ, जब भी आपको सर्विस सेंटर जाना पड़े किसी भी इशू से तो और आपने अपने फ़ोन का Region Change कर लिया, किसी और डिफरेंट रीजन पे जा चुके हो, तो मैं रिकमेंडेड करूँगा कि वापस स्टॉक रीजन पे आ जाओ, जैसे कि इंडिया का डिवाइस है तो इंडिया वाला Flash कर लो और बूट लोडर को रीलॉक कर लो, जिससे कि आपका कोई दिक्कत ना आए सर्विस वगैरह लेने में और आपका सारी चीज़ें जो काम बन जाए, अंदर वारंटी वगैरह है तो। कभी भी आप है जो बूट अनलॉक को लेके मत जाना सर्विस सेंटर पे या किसी कस्टमर रूम पे या किसी और अदर चीज़ करके, यानी जैसे स्टॉक कंपनी की तरफ से आपको फ़ोन मिलता है ना, सेम उसी तरीके से करके और लेके चले जाओ, और जो भी प्रॉब्लम है वो आपको बताओ, उसका सोल्यूशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो I hope कि आपको यहाँ पे अब कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, इस पूरे प्रोसेस को समझ में आ गया होगा कैसे करना है। और ये सेम मेथड आप किसी भी Xiaomi, Redmi and Poco device के ऊपर फॉलो कर सकते हो, अपग्रेड कर सकते हो, डाउनग्रेड कर सकते हो, Region Change कर सकते हो, अपने मर्जी के हिसाब से जो चाहो वो आप यहाँ पे कर पाओगे। लेकिन हाँ, एक और पॉइंट है जो कि भूल गया था मैं, कि अगर आपका डिवाइस इंडिया का है और ये सेम डिवाइस चाइना में भी है, और ग्लोबल में भी है, लेकिन इंडिया में कैमरा सेंसर या कुछ ऐसी चीज़ें हार्डवेयर बेस्ड चेंज है जो कि इंडिया में अलग है, ग्लोबल में अलग है या फिर चाइना में अलग है। तो वैसे में जब आप अपने फ़ोन के अंदर डिफरेंट रीजन का सॉफ्टवेयर डालते हो और जहाँ पे हार्डवेयर बेस्ड कुछ चेंजिंग है तो आपको इशू देखने को मिलता है। और ये सेम इशू हमें आता था रेडमी के नोट टेन प्रो के अंदर, क्योंकि इंडिया में दो डिवाइस लॉन्च हुए थे, एक रेडमी का नोट टेन प्रो और प्रो मैक्स, दोनों में कैमरा सेंसर डिफरेंट डिफरेंट था, एक सिक्सटी फोर एक हंड्रेड, जबकि ग्लोबल में सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड था। तो जब इंडिया वाले डिवाइस के अंदर जो कि सिक्सटी फोर के साथ आया था उसमें ग्लोबल का रोम डालते थे, जबकि ग्लोबल में भाई हमारा हंड्रेड मेगापिक्सल था, तो जिसकी वजह से कैमरे के अंदर हमें हल्का फुल्का टिंट प्रॉब्लम देखने को मिलता था। तो ये प्रॉब्लम आपको मे बी फेस करने को मिल सकता है अगर हार्डवेयर वाइज कुछ चेंजिंग हुआ है डिफरेंट रीजन में तो। तो ये चीज़ आप पता कर लेना। अब रही बात कि भाई पता कैसे करेंगे, तो आप इंटरनेट पर सर्च मार लो या सॉफ्टवेयर डालोगे उसमें काम नहीं करेगा तो आपको समझ में आ जाएगा भाई हार्डवेयर बेस कुछ ना कुछ चेंज है। ऐसा नहीं कि आपका फ़ोन खराब हो जाएगा, वो वाला स्पेशल चीज़ आपके फ़ोन के अंदर काम नहीं करेगा। जस्ट लाइक कैमरा में कुछ चेंज है तो कैमरा काम नहीं करेगा, लॉन्चर से रिलेटेड कुछ बदलाव है तो आपका लॉन्चर स्टक हो जाएगा, काम करना बंद कर देगा, ऐसी कुछ चीज़ें एरर आएगी, बट आपका फ़ोन खराब नहीं होगा, आप वापस से अपने रीजन पर जाकर ठीक कर सकते हो। डिवाइस का कोड नेम कैसे पता करना है ये तो बताना मैं भूल ही गया था, इसलिए मैं ऐड कर लेता हूँ। सिंपल आपको प्ले स्टोर पर आ जाना है और एक एप्लीकेशन Download करने लेना है जिसका नाम आपको देखने को मिलता है डिवाइस एच डब्ल्यू इन्फो, ठीक है। इसे आप Download कर लो और ओपन कर लो। जैसे आप इसे ओपन करोगे आपको सिंपल आ जाना है सिस्टम पे और यहाँ पे आपको देखना है डिवाइस और प्रोडक्ट नेम। जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे हमारा जो डिवाइस है और प्रोडक्ट नेम है जो कि ओ एन वाई एक्स देखने को मिल रहा है और यहाँ पे I N लगा हुआ है यानी इंडिया का डिवाइस है जो कि मैंने इंडिया का रोम डाला था। तो इस जगह से जो कि डिवाइस और प्रोडक्ट नेम है इससे आपको डिवाइस का कोड नेम पता चल जाएगा और उसी के कोड नेम के हिसाब से आप है जो अपने डिवाइस का सॉफ्टवेयर Download करते समय चेक कर पाओगे कि हाँ मैं सपोर्टेड सॉफ्टवेयर Download कर रहा हूँ या नहीं। जैसे कि मैंने ये सेम कोड नेम का रोम Flash करके दिखाया था, बाकी आपको मिलन्स का दिखाया उसका डिफरेंट था। तो आई होप कि अब आपको है जो डिवाइस कोड नेम भी पता करने से रिलेटेड दिक्कत नहीं आएगी। तो बस सारे डाउट्स क्लियर हो गए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, ताकि आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलते रहे। Thanks for watching, bye bye.